बार्ड मेर में गुरुवार रात दुरगटना गलस्त हुए मिग 21 विमान में शहीद हुए पाइलेट मोहित राणा का शनिवार को चंडीगड में अंतिम संसकार किया जाएगा एरफोर्स के विशेश विमान से शनिवार सुबा शब बार्ड मेर से लाया गया चंडीगड के सेक्टर 25 हमशान गाट में शहीद मोहित राणा का अंतिम संसकार किया जाएगा वहीं उनके पिता ओम परकाश राणा एक रिटायर सैनिक के बिनाते अपने बेटे को विदाई देंगे उन्होंने कहा कि मोहित का पिता गर के अंदर है मैं एक रिटायर सैनिक के नाते एक शहीद को विदाई दूँगा मुझे गर्व है उस शहीद पर जिसने अपनी जान दे कर कई ग्रामेणों की जान बचाई आकरी वक्त पर भी सूजबूस से प्लेन को खाली हिलाके में क्रैश कराया मोहित का परिवार न्यू चंडीगड के ओमैक सिटी में रहता है शुक्रवार को शहीद मोहित राणा का शव चंडीगड पहुँचना था लेकिन खराब मोसम की कारण उनका शव चंडीगड नहीं पहुच पाया हास्ते की सूचना के बाद से परिवार वालों का बुरा हाल है लटना की सूचना के बाद से मा ने खाना पीना तक छोड़ दिया है बस नोजवान बेटे को ही याद कर रही है महिस्ताने पुलिस वाप परसाशन ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली है महिस्त शादी शुदा थे उनकी पतनी निधी और तीन साल की बच्ची उनके साथ बाड मेर में ही रहते थे महिस्त एर फोर्स में नई पाइलिटों को विमान उड़ाने का प्रशिक्षन देते थे उनके पिदा ओम्र का शुराना रिटार्ड एफ्रिडेंट करनल है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें